A certain sum invested at 4% per annum compound interest compounded half yearly compounded होता है amounts to 78303 at the end of one year the sum is। अब देखो सर चार परसेंट के हिसाब से कंपाउंडेड होता है half yearly, मतलब इंटरेस्ट कितना हो जाएगा चार बटा दो, मतलब दो परसेंट इंटरेस्ट। अब कितना साल में, एक साल में होता है, मतलब दो बार होता है, तो दो बार मतलब सर दो Compounded interest करेंगे तो टू परसेंट का दो Compound interest कितना होता है, two plus two plus two into two upon hundred. तो यहाँ से कितना आ जा रहा है four point zero four, four point zero four percent. तो किसी का four point zero four percent increase होने के बाद अमाउंट हो जाता है सेवन एट जीरो थ्री। तो हम लोग कैसे निकाले, तो सर एक सौ चार दशमलव जीरो चार हम लोग लिख सकते हैं, सौ से जोड़ जोड़ दिए ये इंटरेस्ट, तो ये वैल्यू आ गया सेवन एट जीरो थ्री। तो हमें क्या निकालना है सर, सौ निकालना है, तो क्या आ जाएगा सर, हम लोग थोड़ा सा इसको ओमिट कर देते हैं, तो यहाँ से one zero four point zero three and two hundred zero four sorry, तो ये पॉइंट कटाते और हंड्रेड आ गया, तो चार चार आठ एकम नौ, आठ तीन ग्यारह और सात अठारह, तो तीन से कटता है तीन तीन नौ एकम दस, तीन चक्के बारह, तीन छः अठारह, तीन आठ चौबीस, यहाँ से काटते हैं तीन दो छः, तीन छः अठारह, जीरो, तीन एकम तीन, तो छब्बीस सौ एक आ रहा है, ये यहाँ से आ जा रहा है चौंतीस सौ अड़सठ, ठीक है। तो इसको काटने का कोशिश करते हैं, वो काटेंगे तो कितना आ जाएगा सर, सर काटेंगे तो ये आ जाता है आपका, ये नॉर्मली दूसरे तरीके से भी कर सकते थे, कैसे देखो दो परसेंट का मतलब होता है एक बटा पचास, तो पचास रुपये का पचास रुपये बढ़ के हो गया फिफ्टी वन, फिर दूसरे साल फिफ्टी रुपीज़ बढ़ के हो गया फिफ्टी वन, तो पाँच पाँच पच्चीस सौ इधर होता और फिफ्टी वन का स्क्वायर कितना हो जाता सर, ये तो आपको मालूम है, कैसे मालूम होगा सर, आपको नहीं पता है, देखो ध्यान से देखो, फिफ्टी वन का स्क्वायर क्या होता है सर, पच्चीस सौ के साथ हम लोग क्या जोड़ेंगे पचास और फिफ्टी वन मतलब एक सौ एक, तो वन जीरो वन, तो two six zero one is the answer हो जाता है, ठीक है। अच्छा ठीक है, वो वाला ज़्यादा आसान होता तो छब्बीस तिया अठहत्तर हो जाता, तो टू सिक्स जीरो वन था, यहाँ पे छः दो आठ एकम नौ, तीन से कटता है, ये चार तीन सात और कितना होता है सात छः तेरह, तेरह और आठ कितना होता है आठ तीन ग्यारह इक्कीस, तीन से कटेगा, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन पाँच पंद्रह, तीन छः अठारह, तीन सात इक्कीस, तीन आठ चौबीस, तीन छः अठारह, तीन सात इक्कीस, ये कितना कटता है सर सात तीन इक्कीस हो रहा है, ठीक है। ये कटेगा, ये कटेगा छः पाँच ग्यारह और ग्यारह दो तेरह, छः पाँच ग्यारह बारह तेरह नहीं कट रहा है, तो चार से देखते हैं चार दूना आठ, नौ दस ग्यारह, चार आठ बत्तीस, चार नौ छत्तीस, ठीक है। तो चार से चार दूना आठ, चार पच्चीस सौ, तो यहाँ से कितना होता है सर टू एट्टी नाइन, नौ तीन सत्ताईस, अच्छा देखते हैं नौ तीन सत्ताईस हो गया ख़त्म, देखो कट गया टू एट्टी नाइन का तीन गुना, two eighty nine into three करेंगे तो नौ तीन सत्ताईस, कैरी फॉरवर्ड दो, आठ तीन चौबीस, पच्चीस छब्बीस, कैरी फॉरवर्ड दो, तीन दूना छः दूना आठ, ठीक है आ गया। तो पच्चीस या पचहत्तर, तो पचहत्तर सौ is the correct answer, seven five double zero option number three. Okay sir, thank you, bye bye, stay tuned for the next class.